नमस्कार दोस्तों, मगरमच्छ कितना खतरनाक प्राणी है ये तो हम सब जानते ही हैं। हम में से शायद ही कोई ऐसा होगा जो जानबूझकर उसके पास जाना चाहे। परंतु अगर ऐसे मैं आपको ये कहूं कि क्या आप मगरमच्छ के मुंह के अंदर अपना हाथ, पांव या शरीर का कोई भी अंग डालेंगे तो कोई भी यकीनन ना ही कहेगा। लेकिन क्या आपको पता है कि Egyptian plover नाम की बर्ड, जिसे कि crocodile bird के नाम से भी जाना जाता है, अपने खाने को मगरमच्छ की मुंह से जमा करती है। ये पक्षी मगरमच्छ की दांतों में फंसे खाने को खाकर जीवित रहता है। इससे मगरमच्छ की दांतों की सफाई भी आसानी से हो जाती है। यही कारण है कि मगरमच्छ भी इन पक्षियों को नुकसान नहीं पहुंचाते। दोस्तों, यह छोटी सी जानकारी क्या आपको पता थी? अगर नहीं पता थी तो मैं कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।